बिन्न है ना जो अपने तरफ से किसी को अपने व्यत्तिव कहेगा कि इसको टिकेट ले दिया वह है आपको आपकी मेहनत के साथ से लोगों के जोडने के आधार पर आपके कमप्टीशन के आधार पर आपकी मेहनत के आधार पर आपको टिकेट दे रहा है और आपकी मेहनत के प्यादार पर यदि आप सत्रा नोवंबर तक लगातार लोगों को जोड़के नंबर बन पर आ रहे हैं तो आपको कि मुख मंत्री भी बना रहा है तो दल इसमें दल कुछ कामी नहीं कर रहा है वो क्तिराइफ्री बारत मिशन के 18 लक्षों को जमीन पर उतारने के लिए 21 लक्षों को जमीन पर उतारने के लिए जो रचना की गई है जिसमें डरे हुए सज़स्यों को सबत की भूंका में और निडर और रवीक लोगों को चद्र गुप्त की आत्रा में जो अपने मेरेट इस तान पर पहुंचेंगे वो जो है उन्हें टिकेट मिलेगा और बिना टिकेट के यह से राक्षिसी व्यवस्ता के जनक राजनेताओं को पराजित नहीं किया जा सकेगा तो यह राजनेतिक दल है भी क्योंकि यह चुनाओ आयोग के द्वारा रिजिस्टर्ड है और यह टिकेट देगा तो उस टिकेट के आधार पर हमें एक मानता पराप्त दल के साथ से जो है आप प्रतनिदी माने जाएंगे एक मानता पराप्त जो है रिजिस्टर्ड दल के जो प्रतनिदी को लाब मिलता है सासन से वो आपको मिलेगा और टिकेट पाना आपके हाथ में है क्योंकि आप लोगों को जोड़ेंगे तो केवल टिकेट पाना ही आपके हाथ में नहीं है आपके हाथ में मुखमंत्री बनना भी है आपके हाथ में उत्मुखमंत्री बनना भी है आपके हाथ में बिधायक बनना तो पक 200% है बसरते और इसके साथ साथ 21 लक्षों के साथ महा परवर्तित भारत मिल जाएगा जो आज के दुष राजनेताओं ने आपको दूर रखा है यह आपको मालूम होना ही चाहिए कि आज आपके उपर जो नियम कानून थुपे हुए हैं वो सब नियम कानून वो सब के सब नियम कानून अठारा सो संताओं की क्रांति के बाद भारत बासियों को करस करने के लिए पुचलने के लिए अपमानित करने के लिए और सोसित करने के लिए बनाए गए थे यह वही जो है विवस्ता है जिसके तहट हमें नियाय का ढखोशला करते हुए पच्ड़े में फसाकर हमें बरसों बरस जो है नियाय नहीं मिलता है नियाय पाने की चाहे में हम बरवाद हो जाते हैं हमारे घर बिख जाते हैं आर्टीफिसियली इसे कॉग्रिजिबल नॉन कॉग्रिजिबल और सिविल ओफेंस में पाठा गया है सिविल ओफेंस में आपको बहुत ही दरवर कारवाई है नियाया इसे